जय हिंद प्यारे दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि आपको संडे को जो क्लास मिलेगी वो number system का जो विविध के क्वेश्चन होंगे हम उस उसे बताएंगे, ठीक है। तो आज मैं लेकर आया हूँ आपको एक बेहतरीन क्वेश्चन का, तो दोस्त इसे ज़रूर देखिएगा आप, और बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है जो कि अक्सर एग्ज़ाम में पूछा जाता है, चाहे जो भी एग्ज़ाम आप देने जाएँ, अगर math आती है उसमें तो यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर आते हैं दोस्त। और क्या होता है कि जैसे न्यूमेरिकल डाटा उसका चेंज हो, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को ज़रूर मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप इस पर आइए, जो क्वेश्चन आपका फर्स्ट वाला है उसे हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। और आपका पहला क्वेश्चन है, दिया है कि जब एक संख्या को तिरसठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल छब्बीस के रूप में बचता है, ठीक है। यानी कि तिरसठ से तिरसठ क्या है हमारा भाजक है, भाजक क्या है, भाजक हमारा तिरसठ है, और शेष क्या आता है, शेष है छब्बीस, क्या है छब्बीस। अब कहा यह है कि जब उसी संख्या को, जब उसी संख्या को कोई संख्या रहा होगा एक्स, ठीक है, जैसे तिरसठ से भाग दिया गया होगा, कुछ बार गया होगा, तो शेष क्या आया था छब्बीस, ठीक है। तो कहा है कि उसी संख्या को तीन से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या आएगा। तो मेरे भाई कुछ मत करना, जैसे कहा तीन से, तो आप एक बार ये चेक कर लीजिएगा कि क्या तीन से डिवाइड इसमें चला जा रहा है कि नहीं, पहले वाले भाजक में डिवाइड चला जा रहा है कि नहीं, इसे आप चेक कर लीजिएगा एक बार कि अगर डिवाइड चला जा रहा है इसमें तो आप क्या कीजिएगा कि सीधे डायरेक्ट डिवाइड कीजिएगा इसके शेषफल में, जो पहले वाले क्वेश्चन का शेषफल था उसमें आप डिवाइड कीजिएगा किससे, थ्री से। जब थ्री से इससे डिवाइड करेंगे आप तो आएगा आपका शेषफल क्या आएगा, दो आएगा। तो मेरे भाई आपका आंसर हो जाएगा दो, जो कि option number B for Baahubali आपका सही होगा, ठीक है। तो ये I hope, मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है मेरे भाई। अब दूसरा क्वेश्चन है आपका, तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो आप लगा लीजिएगा, जैसे कि हम एक ही टाइप्स के बताएंगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बताएंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, ठीक है। तो हम ऐसे टाइप्स को बताते रहेंगे, जो आपको न समझ में आए तो उसे आप ज़रूर पूछ लीजिएगा। और आप लोग के लिए मैं teligram पे जल्दी एक चैनल बनाऊंगा, उस पर आपको क्वेश्चन भेजते रहेगा, जिससे हम आपको क्वेश्चन सभी बाद में आए या फिर जिसमें भी प्रॉब्लम हो आपको जिस क्वेश्चन में, आप उस पर सेंड कीजिएगा, हम आपको बताने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन है कि भाग के एक प्रश्न में एक विद्यार्थी एक विद्यार्थी क्या करता है, छत्तीस के बदले तिरसठ के वो भाजक के रूप में लेता है, उसका उत्तर चौबीस था, सही उत्तर क्या है मित्र, क्या था कि छत्तीस से उसको भाग देना था, ठीक है, छत्तीस से भाग देना था, लेकिन वो दे देख किससे दिया, तिरसठ से भाग दे दिया। हमें लगता है कि वो दारू वारू पी के आए में रहा होगा, अब उसको छत्तीस के जगह तिरसठ दिख गया होगा वो, है ना, नशे में उल्टे पुल्टे लिख दिया होगा। तो क्या किया था, तो जो उसका उत्तर आया था यानी कि भागफल जो आया था चौबीस आया था। मान लेते संख्या एक्स थी, ठीक है, एक्स थी तो सही उत्तर क्या है पूछा है, सही उत्तर क्या है। तो मित्र हम क्या करेंगे, पहले हम ये करेंगे कि उस संख्या ज्ञात कर लें कि आखिरकार संख्या क्या थी। तो संख्या यही तो थी, इसी में हम तिरसठ छत्तीस से भाग देना था हमें, लेकिन वो बेचारा नशे में था, ठीक है, भांग वांग खा लिया गया, बम बम खा लिया होगा, ठीक है, लेकिन एकदम भयंकर नशे में रहा होगा, आया होगा छत्तीस, वो छत्तीस से भाग दिया, चौबीस आंसर आ गया। अब देखने वाला कहा होगा कि अरे यार आंसर तो कुछ दूसरा आना चाहिए था, ये तो चौबीस आ गया है। तो पूछा होगा भाई सही डिवाइड किया जाए तो आपसे पूछा, आप क्या करेंगे, पहले उस संख्या निकालेंगे। तो संख्या कैसे आता है, हमने आपको बताया था कि ये होता है भाजक, क्या होता है भाजक, ये होता है भाज, भाज, ये होता है भागफल, क्या होता है भागफल, ठीक है। और यहाँ पे कुछ बचता है जिसे कहते हैं शेषफल या रिमाइंडर, ठीक है। तो शेषफल तो यहाँ पे जीरो है क्योंकि भाग पूरी पूरी चली गई है। प्रश्न में कहा गया है कि उत्तर बस यही आता है, शेष के बारे में कोई जिक्र ही नहीं किया गया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले संख्या ज्ञात करेंगे। तो क्या होता है, होता क्या है, इसको मिटा दे रहे हैं शेष को। होता है भाज्य, भाज्य बराबर भाजक, पहले भाजक लिखना है, गुणे भागफल प्लस शेषफल या शेष, ठीक है। तो भाज्य क्या है आपका, एक्स निकालना है, भाजक क्या है तिरसठ है, भागफल क्या है चौबीस है, और शेष क्या है जीरो है। अगर शेष में कुछ दिया रहता तो यहाँ पे हम ऐड कर लेते हैं, ठीक है। इसका मल्टीप्लाई करेंगे, देखो मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, इसका मल्टीप्लाई इसमें करना, चार तीन बारह, ठीक, और तीन नौ छः एक सात, इसका इसमें करना, पहले इसमें करना, चार छः चौबीस, छः दूना बारह, अब बारह दो चौदह, दो ग्यारह पाँच, इतना। संख्या क्या आ गया, संख्या हमारा आ गया पंद्रह सौ बारह। एक बार चेक कर लीजिएगा गुणा आप, पंद्रह सौ बारह में भाग देते तो आंसर क्या आता है, तो छत्तीस से भाग देना है पंद्रह सौ बारह में ऐसे, ठीक है। तो छत्तीस से भाग देंगे तो क्या होगा, देखो ऐसे पहले देते हैं, देखो ये छोटा है तीन से तो दो ले लेंगे, तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच के नियरेस्ट जाएगा तो चार से लेकर जाएंगे ना, चार से ले जाएंगे तो कितना होगा, चार छक चौबीस, चार तीन बारह, अब बारह दो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, छः एक सात, छत्तीस दूना बहत्तर, ठीक है। आपका आंसर हो गया बयालीस, बयालीस क्या आ गया आपका आंसर हो गया, जो कि ऑप्शन, ऑप्शन दिया है आपका, ऑप्शन दिया बी फॉर बाहुबली, आपका ऑप्शन बी सही है। अगर बता देंगे डिजिटल सम क्या होता है उसके बारे में, उससे अगर हम लगाएंगे तो बहुत आसान तरीका होता है उससे लगाने का, ठीक है। तो I think मुझे लगता है कि ऐसे आप पहले लगा लीजिएगा और उसका दूसरा जो तरीका होगा हम किसी वीडियो में उसको भी बता देंगे, क्योंकि आज अगर दो तीन तरीके से बताएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। ये भी बहुत सिंपल तरीका है, बस आपको ये सब चीज़ें अगर पता होती तो शायद इसका स्टेप बहुत छोटा होता है, ठीक है।
तो इसे हम मिटा रहे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, दिया नेक्स्ट क्वेश्चन की तीन सौ तिरालीस में क्रमिक रूप से पाँच छः सात से लगातार भाग देने पर उनके क्रमागत शेष क्या होंगे। मतलब तीन सौ तिरालीस में भाग देना है आपको किससे, पाँच छः सात से, ठीक है। तो कुछ मत कीजिएगा, एक साइड शेषफल लिख दीजिएगा और डिवाइड कर दीजिएगा तीन सौ तिरालीस से। तीन सौ तिरालीस में, तीन सौ तिरालीस में अगर डिवाइड करेंगे ऐसे, ठीक है, तो यहाँ पे शेष लिखेंगे, यहाँ पे क्या लिखेंगे, शेष, और यहाँ पर क्या लिखेंगे, इसमें भागफल लिखेंगे इस वाले में, ठीक है, ऐसे। अगर पहले किससे देना डिवाइड, पहले देना है छः पाँच से, पाँच से देंगे, पाँच छः तीस होगा, और इधर जाएगा पाँच उठे चालीस होगा, तो रिमाइंडर कितना आएगा, तीन आएगा। रिमाइंडर हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ कुछ नहीं लिखेंगे, ठीक है। पहले अब देंगे किससे, छः से, तो कितना बढ़ जाएगा, छः कम छः, छः कम छः, इतना छाछठ और दो अड़सठ। अब देखो किससे देंगे, सात से देंगे, सात एकम सात और सात चार ग्यारह, यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हमारा आ गया, क्या आ गया, शेषफल आ गया। तो शेषफल कैसे आएगा, क्रम से लिखेंगे तो थ्री टू फोर, ये हमारा सही होगा, जो कि ऑप्शन थ्री टू फोर आपका option number B, B for Baahubali सही है। मित्र ये मत आप घबराइएगा कि हर क्वेश्चन का आंसर बी ही होता है, ठीक है। इत्तेफाक ये है कि ऑप्शन में यहाँ पे दिया ही है, ठीक है। तो आप लोग इससे परेशान, और जो इसके लगाने का मेथड है उसको सीखने का आप कोशिश कीजिएगा, कुछ मत करना, बस कॉपी करना जो आपका भाज्य है, अब फाइव से डिवाइड करना जितने बार जाएगा यहाँ पे लिखेंगे, और जो शेषफल बचेगा इसमें से घटाने के बाद, ठीक है, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे शेष को। फिर इसको यहाँ से डिवाइड करेंगे तो ग्यारह छक्का छाछठ होता है, छाछठ को अगर अड़सठ में से घटाएंगे तो दो बचेगा, फिर सात से भाग देंगे सात, तो सात एकम सात हो गया, तो ग्यारह में से सात घटाएंगे तो चार बचेगा, ये आपका शेषफल हो गया। इसी को क्रम से नोट कर देंगे तीन दो चार, ये आपका हो गया शेष क्रमिक रूप से, है ना। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये नो नेक्स्ट क्वेश्चन एकदम सेम टू सेम इसी टाइप्स के है, इसे आप लगा लीजिएगा, नहीं तो फिर हम बता ही दे रहे हैं आपको, शायद और अच्छे समझ में आ जाए, ठीक है। तो आपका ये क्वेश्चन है, लिखा है दो सौ बयालीस में क्रमिक रूप से आठ और नौ से लगातार भाग देने पर क्रमागत शेष क्या होगा। किसमें, दो सौ बयालीस में। किससे भाग देना है, हमने बताया था कि आपको इधर शेष लिखेंगे, क्या लिखेंगे भाई, शेष लिखेंगे, ठीक है। इस साइड हम क्या लिखेंगे, शेष लिखेंगे। अब पहले भाग देना है हमें आठ से, किससे देना है, आठ से, तो आठ त्रिक के चौबीस होता है, ठीक है। अब दो बच गया, डिवाइड नहीं जाएगा तो हम जीरो कर लेंगे और यहाँ पे इसको रिमाइंडर स्टार्ट कर देंगे। आगे समझ में।
अब आपको देना किससे भाग, नौ से देना है, तो नौ त्रि सत्ताईस होता है और सत्ताईस मतलब तीस में से सत्ताईस घटाएंगे तो तीन बचेगा, तो ये आपका हो गया शेष हो गया, ठीक है। क्या हो गया, दो और तीन आपका क्रमिक शेषफल है, ठीक। तो इसे आप ऑप्शन में देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन सही है। Option number A for Agra सही है, इसे आप कर लीजिएगा। I think मुझे लगता है ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम जाते हैं, इसे नोट कर लीजिएगा। लेकिन अब मित्र एक क्वेश्चन ये भी आता है अक्सर एग्जाम में, और ये क्लास छः छः पाँच का ये क्वेश्चन है, जैसे पूछा जाता है स्थानीय मान क्या होता है, जाति मान क्या होता है, इसके बारे में आप जान लीजिएगा। तो इसके बारे में हम चर्चा कर दे रहे हैं। स्थानीय मान पहले हम बताते हैं जाति मान, जातीय मान और इसको बोलते हैं अंकीय मान। क्या बोलते हैं, अंकीय मान, ठीक। इसी को इंग्लिश में बोलते हैं फेस वैल्यू। क्या बोलते हैं, फेस वैल्यू, है ना, फेस वैल्यू, जगह नहीं वैल्यू समझ लीजिए। तो इस, ये तीनों नाम एक ही है और अक्सर क्वेश्चन में पूछता है कि जाति मान और स्थानीय मान के बीच में अंतर क्या होगा, जाति मान या अंकीय मान और स्थानीय मान के बीच योगफल क्या होगा उनका, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हम क्या करते हैं, जाति मान पूछे या अंकीय मान पूछे या फिर फेस वैल्यू पूछे, जो लिखा होगा जैसे पाँच लिखा है, ठीक है, अगर पूछे इसका जाति मान क्या है तो पाँच होता है, यानी कि जो रहता है उसी को कॉपी कर देते हैं। अगर पूछे फाइव का जाति मान या अंकीय मान क्या होगा या फेस वैल्यू क्या होगा तो आपका क्या होगा, फाइव होगा। अगर सेवन होगा तो सेवन का सेवन ही रहेगा, ठीक है। इतनी बातें आप याद कर लीजिएगा। लेकिन स्थानीय मान क्या होता है, स्थानीय मान में ये होता है कि वो कौन से स्थान पे है। जैसे आपको पढ़ाया जाता है, पहले क्या होता है इकाई, है ना, फिर क्या होता है दहाई, फिर क्या होता है दहाई इकाई, फिर क्या होता है सैकड़ा, ऐसे, फिर क्या हो, इसके बाद आता है सैकड़ा, फिर होता है हज़ार, फिर क्या होता है दस हज़ार, दस हज़ार, है ना। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं one place, ten place, hundred place, thousand place, ten thousand, फिर आता है लाख, तो यहाँ पे आता है लाख, फिर आता है दस लाख, दस लाख, तो यहाँ पे आता है टेन लाख, ठीक है। ऐसे सीरीज बढ़ते होते हैं और इस प्लेस पे जो नंबर्स होते हैं उसका अगर स्थानीय मान, जैसे हम कहें अगर कोई नंबर हम लिख दिए ऐसे, अगर ये पूछे कि नाइन का स्थानीय मान क्या होगा तो नाइन ऐसे लिखेंगे, ऐसे नाइन इंटू ना, इसे छोड़ के इधर जितने होंगे उतना जीरो लगाएंगे, वन टू थ्री फोर, तो इंटू वन के पीछे कितना जीरो, चार जीरो, ये हो जाएगा आपका नाइन्टी थाउजेंड। ये आपका हो जाएगा क्या, स्थानीय मान या प्लेस वैल्यू। इसी को इंग्लिश में बोलते हैं ये प्लेस वैल्यू क्या बोलते हैं, प्लेस वैल्यू। लेकिन मेरे भाई अगर ये पूछे कि नाइन का जाति मान क्या होगा, तो हमेशा नाइन होगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कभी-कभी ये पूछता है कि स्थानीय मान और अंकीय मान या, या आपका जाति मान जो है उसके बीच का अंतर क्या होगा, तो हम कुछ नहीं करते हैं, स्थानीय मान निकाल कर अंकीय मान को घटा देते हैं। मेरे भाई एक बात आप नोट करने कीजिएगा कि स्थानीय मान का मान हमेशा अंकीय मान से या तो बड़ा होगा या तो उसके बराबर होगा, कभी भी जाति मान से छोटा नहीं होता है। अर्थात जाति मान का जो मान होता है वो स्थानीय मान से छोटा भी छोटा भी हो सकता है या उसके बराबर भी हो सकता है, लेकिन कभी भी स्थानीय मान से जाति मान बड़ा नहीं होता है। बराबर कब होता है? वन प्लेस पे होता है, इकाई अंक पे बराबर होता है या उसके उससे छोटा होता है, ठीक है। अदर प्लेस पे छोटा होगा लेकिन इकाई अंक पे क्या होगा, इकाई अंक पे एकदम उसके बराबर होगा। अगर हम कहें आठ का जाति मान क्या होगा, आठ होगा। आठ का स्थानीय मान क्या होगा, तो आठ इंटू वन इक्वल टू आठ होगा। तो यहाँ देखो सेम सेम आ रहा है। तो इनके बीच इकाई इकाई स्थान पे यानी कि वन वन प्लेस पे क्या होता है कि कोई भी नंबर होगा उसके उसके फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू के बीच का डिफरेंस क्या होता है, जीरो होता है। और अगर ये कहा जाए कि उनके प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू यानी कि स्थानीय मान और जाति मान का योगफल क्या होता है, तो उस अंक का दोगुना होता है योगफल, अंतर होता है जीरो। इतनी बातें आप या, याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे, और क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन दिया है आपका पॉइंट लगा है, ठीक है, ये पॉइंट है टू वन में पाँच का स्थानीय मान, क्या पूछा है, स्थानीय मान। तो हम देखेंगे पाँच कहाँ पर है, पाँच पॉइंट के इस साइड है। अब क्या करेंगे, फाइव लिखेंगे इंटू, जब मेरे भाई पॉइंट के इस साइड होगा तब हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे। जैसे कि इधर हम करते थे तो मल्टीप्लाई करते थे, टेन का मल्टीप्लाई करो, हंड्रेड का मल्टीप्लाई करो, लेकिन पॉइंट के अगर दाएं साइड होगा तो हम डिवाइड करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है। दो अंक बाद है तो हंड्रेड से करेंगे, तीन अंक बाद होता तो वन थाउजेंड से करते हैं, चार अंक बाद होता है तो टेन थाउजेंड से करते हैं। लेकिन अगर यही बाएं साइड होता तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं डायरेक्ट, लेकिन यहाँ पे क्या करते हैं, इन्वर्स करके मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये आ जाएगा, स्थानीय मान आपका आ जाएगा। जब जीरो से जीरो काटेंगे तो यहाँ पर दो अंक बाद पॉइंट लगा देंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव आपका आ जाएगा स्थानीय मान। क्या आ जाएगा, स्थानीय मान, स्थानीय मान। ये आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन डी वाला सही होगा, क्योंकि डी वाले में लिखा है, इसके ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ठीक है।
तो इसे आप नोट कीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है जो कि हम आपको बता चुके हैं, अंकीय मान। अंकीय मान हमने क्या बताया था कि जो अंक होगा उसी को कॉपी कर देंगे तो वही आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन इसमें क्वेश्चन एक और है, मज़ेदार क्वेश्चन ये है, लिखा है बोर्ड पे दिखाई देगा आपको कि ये जो नंबर्स हैं, नंबर्स आपका एक लाख बत्तीस हज़ार चार सौ अड़सठ में तीन अंक अंकित मान और स्था स्थानीय मान के योग का पता लगाएं, यानी कि योग क्या होगा। तो नंबर्स हम लिख दे रहे हैं आपको one three two four six eight. अब तीन का स्थानीय मान, तीन का स्थानीय मान, स्थानीय और अंकीय मान, अंकीय मान, ठीक है। तो यहाँ से हम निकालेंगे तो पहले लिख लेंगे यहाँ पे दहाई, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजार, दस हजार, ठीक है। तो दस हज़ार पे आएगा तो दस हज़ार का मल्टीप्लाई किया जाएगा, थ्री इंटू टेन थाउजेंड, चार जीरो। कुछ मत करना, ये तीन के बाद कितना जीरो लगाएंगे तो one two three four, four zero लगाएंगे, ठीक है। तो इतना बात आपको याद होना चाहिए। हो गया आपका तीस हज़ार। ये क्या है आपका स्थानीय मान है। क्या है? स्थानीय मान है। क्या है? स्थानीय मान। अंकीय मान क्या होगा? अंकीय मान जिस नंबर का पूछेगा वही नंबर आपका अंकीय मान हो जाएगा। इनका योगफल पूछा है, योगफल क्या होगा तो जोड़ देंगे यहाँ पे, क्या करेंगे योग, योग क्या होगा, योग तो तीस हज़ार प्लस तीन बराबर तीस हज़ार तीन, ठीक है। ये ऑप्शन आपका दिया है कौन सा, तीस हज़ार तीन आपका B for Baahubali option C, B सही है, ठीक है। इसे आप नोट कर लीजिएगा और आज के बाद आपसे ये, ये गलतियाँ नहीं होनी चाहिए और ये कभी भी आपको कन्फ्यूजन नहीं हो, नहीं होना चाहिए कि अंकीय मान यानी कि जाति मान किसे कहते हैं या फेस वैल्यू किसे कहते हैं या प्लेस वैल्यू किसे कहते हैं, इनके बीच डिफरेंस क्या होता है, ये बातें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है एक, ये सब विविध के क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चन जो हम बताने जा रहे हैं आपको, ये क्वेश्चन पूछा है सी जी एल दो हज़ार ग्यारह में, ठीक है। S S C C G L दो हज़ार ग्यारह में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि आप किस लेवल की math और मतलब कि हम बड़े से लेके छोटे तक पूरा बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आपसे कोई भी क्वेश्चन छूटे ना, ना ही गलती हो, लेकिन हम आपको आसान तरीके में बताने की कोशिश करेंगे। लिखा है किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को उसके प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दिए जाते हैं। तो सही उत्तर हम यहाँ पे लिख देंगे, सही उत्तर है भाई, सही उत्तर के लिए कितना दिया जाएगा, चार। लेकिन गलत के लिए क्या किया जाता है, गलत के लिए दो अंक काट लिए जाते हैं, ये माइनस कर लिया जाता है, ये प्लस कर लिया जाता है, ठीक है। समझ आ गया।
अब ये होगा कि अंक काट लिया जाता है यदि एक विद्यार्थी ने परीक्षा के सभी पचहत्तर प्रश्न उत्तर दिए हों तो उसे कुल मिलाकर 150 अंक मिले। प्राप्तांक, ठीक है, प्राप्तांक, अच्छा ये लिख दो, कितना अंक मिला, अंक मिला कितना, अंक मिला उसको 150 है ना, प्राप्त अंक, प्राप्त अंक 150। टोटल क्वेश्चन कितना था, कुल प्रश्न, कुल प्रश्न था 75। मेरे भाई अगर हम जो बंदा था अगर वो पचहत्तर क्वेश्चन का पचहत्तर क्वेश्चन पूरा करता है, पूरा करके आता तो कितना अंक आता इसको, तो उसको आता, यहाँ पे हम लगा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लगा रहे हैं, अगर पचहत्तर का पचहत्तर पूरा करता तो चार अंक के हिसाब से उसको कितना मिलता, तीन सौ अंक मिलता। लेकिन समस्या इस बात का हुआ कि उसने क्वेश्चन तो किया लेकिन कुछ गलतियाँ की उसने, गलतियाँ क्या की, गलती की वजह से उसको 150 अंक मिला। 150 अंक वो सही किया था कि सही आंसर के लिए चार अंक दिए जाते हैं, गलत गलत उत्तर के लिए दो अंक काट लिए जाते हैं। कुल प्रश्नों की संख्या पचहत्तर था, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे पूर्णांक, पूर्णांक, ठीक है, पूर्णांक मतलब पूरा अंक, ठीक है। ये प्राप्त अंक इस, इसी को बोलते हैं प्राप्तांक, क्या बोलते हैं, प्राप्तांक, प्राप्तांक। तो मित्र दिक्कत क्या हुआ कि उसने गलती ये किया कि एक सौ पचास उसको अंक मिला, उसमें क्या होगा, उसने कुछ सही किया होगा तो कुछ गलत किया होगा, तो गलत किया होगा तो ये, ये दो नंबर तो कटा ही कटा था ऑटोमेटिक, लेकिन कुछ संख्याओं में से मतलब चार में से भी कुछ अंक ये काट लिया, ठीक है। जैसे अगर कटा होगा तो चार अंक तो पूरा पूरा ख़त्म हो गया होगा, चलेगा कि गलतियाँ आखिरकार कितनी हुई हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, बस 150 घटा लेंगे तो 150 आ जाएगा। अब 150 क्या हुआ था, वो नंबर्स उसके कट गए थे, आना चाहिए था उसको 300, लेकिन कुछ गलत किया कुछ सही किया, लेकिन माइनस मार्किंग होने की वजह से, निगेटिव मार्किंग होने की वजह से क्या हुआ कि उसे केवल एक सौ पचासी अंक मिला। इत्तेफाक एक दोनों इक्वल है। तो हम क्या करेंगे, ये चार तो चार कटा होगा गलत की वजह से, और सही में से ये दो दो अंक कटा होगा तो चार दो छः से अगर डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा आपका गलत, गलत प्रश्नों की संख्या, प्रश्न, ठीक है। तो छः से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा छः दूना बारह, छः पच्चीस तीस, यानी कि क्या होगा कि आपका पच्चीस क्वेश्चन गलत था और कितना क्वेश्चन सही था, तो पचहत्तर में से घटा देंगे तो सही वाला कितना हो जाएगा, सही वाला हो जाएगा आपका पचास, ठीक है। पचहत्तर में से पच्चीस घटा देंगे, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ पचहत्तर माइनस पच्चीस बराबर पचास। अब चेक करेंगे कि क्या ये आंसर मेरा सही है, तो चेक कैसे करेंगे, पचास में, यहाँ पे लिख रहा हूँ, पचास में अगर हम चार से गुणा करें तो ये आएगा दो सौ। दो सौ क्या था? दो सौ अंक हमने सही किया था, लेकिन गलती क्या किए कि हमने पूरा का पूरा क्वेश्चन कर दिए थे, ठीक है। कुछ लोग नहीं होते हैं, जाते हैं तो कहते हैं कि बी फॉर बजरंग बली मार देंगे, डी फॉर दुर्गा माता मार देंगे, सही हो जाएगा, दुर्गा माता सही कर देंगे। भाई ये सब गलत होते हैं यार, ठीक है। जितना मेहनत करोगे, जो पढ़ के जाओगे वही एग्ज़ाम में करके आओगे। आप किसी भगवान या किसी आस्था को वो नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपको पॉजिटिव एनर्जी देने के लिए आपको ये धर्म बनाया गया कि आप पूजा करेंगे तो आपको एक पॉजिटिव एनर्जी दिया जाएगा। आपको पॉजिटिव सोचेंगे, निगेटिव नहीं सोचेंगे। निगेटिव सोचेंगे तो आपसे समस्याएं होंगी, ठीक है। उसके लिए कहा गया है ना कि ये सब चीज़ें होती हैं। तो हुआ क्या कि दो सौ अंक उसको मिलना चाहिए था, लेकिन कितना मिला था उसे? डेढ़ सौ पचास अंक काट लिया गया था। अगर पचास में इसे दो से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा? पच्चीस, यानी कि पच्चीस क्वेश्चन उसने गलती कर दिया था, ठीक है। तो यहाँ से क्यों पचास जब घटाएंगे यहाँ से तो आ जाएगा आपका डेढ़ सौ, ये अंक मिला था जो कि क्वेश्चन में दिया है। तो मित्र मुझे लगता है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अब मिलेंगे फिर किसी संडे को आप, आपको विविध क्वेश्चन के साथ, number system के जो विविध के क्वेश्चन होंगे आपको मैं संडे से टू संडे देता रहूँगा। कब तक दूंगा? जब तक ख़त्म ना हो जाए। और नेक्स्ट टॉपिक आपका जो फ्रैक्शन है वो आपका मंडे को चलता ही रहेगा, तो उसे आप देखिएगा। और संडे को जो आपको विविध क्वेश्चन है number system का उसे हम बताएंगे, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन मिलेगा उसे हम बताते रहेंगे। अगर आपको भी क्वेश्चन कोई नया मिलता हो या बेहतरीन कोई क्वेश्चन number system का मिलता हो जिसे हम ना बताए हों, शायद मुझसे भूल गया हो, तो उसे भी आप कमेंट में या किसी तरह हमारे पास पहुँचाने की कोशिश कीजिएगा। अगर वहाँ पे व्हाट्सएप नंबर भी है उसे भी देख लीजिएगा, तो उस, उस पर सेंड कर दीजिएगा, या फिर आप कमेंट में एक बार बता दीजिएगा तो हम आपको व्हाट्सएप नंबर या फिर टेलीग्राम चैनल हम बनाएंगे, आपको आपके लिए बेहतरीन रहेगा, वहाँ पे आप सेंड कीजिएगा। तो आज के लिए मित्र बस इतना ही।